हेलो एवरीवन, आज हम कैपिटल ABCD कैसे लिखते हैं वो देखेंगे। पिछले वीडियो में हमने आ, जो ABCD के बेसिक शेप्स होते हैं वो देखे। आज हम पूरी ABCD लिखेंगे। तो देखो ABCD लिखने के लिए ऊपर के थ्री लाइंस जो है यहाँ पर ऐसे, ये ब्लू लाइन है, यहाँ पर हमें ज्वाइन करने हैं। ये जो स्लांट लाइन है प्रॉपर तरीके से आनी बहुत ज़रूरी है। और ये स्लीपिंग लाइन देखो यहाँ पर देनी है, जो बीच वाली लाइन है उससे थोड़े से नीचे। ये बन गए ए। अब हम बी निकालेंगे। तो बी निकालने के लिए आप क्या कर सकते हो, ऐसे स्लीपिंग लाइन पहले ही दे दो। अगर आप डायरेक्ट निकाले निकालते निकालोगे तो फिर वो अच्छे से नहीं लाइन आएगी। देखो पहले तो हम स्लो स्लो निकालेंगे। सी सी देखो थोड़ा सा अंदर की तरफ हमने आ, लिया हुआ है। डी डी ई ई की जो बीच वाली लाइन होती है वो छोटी होती है, लेकिन ये दोनों लाइन एक ही लाइन में आने चाहिए। एफ एफ वाली बीच वाली लाइन ऊपर के लाइन से थोड़ी सी छोटी होती है, ऊपर की लाइन थोड़ी सी बड़ी। अब जी निकालेंगे। देखो बराबर ये लाइन जहाँ पर है वहीं तक मैंने लाया है, उसके बाद ऊपर एकदम सिंपल रखना है हमें। ये हो गया जी। बहुत बार बच्चे क्या कर देते हैं, उसको एक्सपांड कर देते हैं ऐसा कुछ तो भी निकाल के, लेकिन आ, वो छोटी छोटी चीज़ों की वजह से ही आपका हैंडराइटिंग खराब दिखता है। इसलिए जितना है उतना ही अच्छे से निकालो। एच आई आई देखो ऊपर वाली लाइन छोटी, स्टैंडिंग लाइन, नीचे वाली लाइन भी जितनी ऊपर वाली है उतनी ही नीचे वाली लाइन होनी ज़रूरी है। जी के, अभी के कैसे निकालते हैं वो देखो। देखो यहाँ से स्टार्ट करेंगे यहाँ तक। अब दूसरी वाली लाइन हमें ये स्लांट लाइन के ऊपर से लेके जानी है ऐसे। के एल एम एम देखो बच्चे छोटा सा निकाल लेते हैं, लेकिन हमें नीचे से ऊपर तक लेके जाना है। एम एन स्लांट लाइन और यहाँ पे स्टैंडिंग लाइन। देखो एन ओ पी जो कैपिटल लेटर होते हैं वो ऊपर के थ्री लाइन में ही आ जाते हैं। देखो यहाँ पे मैंने क्या किया, सबसे पहले ऊपर की लाइन, नीचे की लाइन, अब इसे हम ज्वाइन कर देंगे। ये प्रॉपर पी बन जाता है, नहीं तो बच्चे क्या कर देते हैं, ऐसे लाइन खींच देते हैं गोल बना देते हैं, ऐसा पी नहीं निकालते। अगर अच्छे से आपको बहुत ज़्यादा हैंड राइटिंग आपकी इम्प्रूव करनी है तो ये छोटी छोटी बातें आपको याद रखनी पड़ेगी। मतलब आप इसकी प्रैक्टिस करो, अपने आप ही आपका हैंड मूव होता चला जाएगा। देखो हाँ, जब भी हम लिखते हैं तब सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारे हाथ, हाथ की मूवमेंट। अगर आपके हाथ मूवमेंट नहीं करेंगे अच्छे से तो आपकी हैंडराइटिंग अच्छी नहीं होगी। देखो यहाँ पे क्यू आर, देखो पी निकालना है सबसे पहले, और यहाँ पे देखो यहाँ से नहीं, थोड़ा सा आगे से हमें आर, और ये लाइन जो है इसके आगे नहीं जानी चाहिए। एस, देखो रेड लाइन से नीचे से मैंने लाइन ली हुई है यहाँ पर, ऐसे एस टी। अब हम यू निकालेंगे। देखो यू निकालने के लिए दो स्टैंडिंग लाइन होनी चाहिए एकदम एंड तक, और बाद में गोल घुमाएंगे उसे ऐसे। ये होता है प्रॉपर यू। वी, डब्ल्यू, डब्ल्यू भी पूरा ऊपर तक लेके जाना है। एक्स, वाई और यहाँ पर हम जेड निकालेंगे। देखो ये भी एक ही लाइन में आने से बहुत ज़रूरी है। ये हमने ABCD बहुत अच्छे से लिख ली है। आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है अच्छे से, हर एक लेटर की कम से कम एक पेज भर के आपको प्रैक्टिस करनी है।